Basic concept अपना चैप्टर चालू था। costing के बेसिक तीन एलिमेंट्स होते हैं, कौन से कौन से? Material, labour, overheads. Material के दो पार्ट है, कौन से कौन से? डायरेक्ट मटेरियल, इनडायरेक्ट मटेरियल, ऐसे दो पार्ट्स है। फिर उसके बाद डायरेक्ट मटेरियल मतलब जो कस्टमर तक पहुंचता है, कोर एक्टिविटी से रिलेटेड है। इनडायरेक्ट मटेरियल मतलब जो नहीं पहुंचता, पर एक चीज जो कस्टमर के पास पहुंचती फिर भी इनडायरेक्ट है, नेग्लिजिबल वैल्यू रही तो। लेबर का भी same logic, direct labour, indirect labour. जो कोर एक्टिविटी से रिलेटेड है, जिनको वेजेस पेड होते हैं, ऑल are direct, बाकी इनडायरेक्ट। इसके बाद ओवरहेड्स पे आए। ओवरहेड कल आपने देखा था, as per its functions divide into three parts. कौन सा कौन सा overheads? Factory overheads, administration overheads, selling and distribution overheads, ये तीन पार्ट में डिवाइड होंगे। अकाउंट्स में जितने भी पैसे का मूवमेंट होता है सब कॉस्ट है, पर costing में वैसा नहीं है। अकाउंट्स की हर कॉस्ट costing में नहीं आएगी, कुछ कुछ कॉस्ट जैसे कि फाइनेंशियल एक्सपेंडिचर्स, इसमें और एक दो एग्जांपल, डिस्काउंट नहीं आता, इंटरेस्ट नहीं आता, बैंक चार्जेस नहीं आते, बैड डेट्स, डोनेशन, ये सब रॉयल्टी आता ना रे, भावना भावना में बहुत ही बहरा। हाँ, तो ये सब खर्चे नहीं आते हैं, भले ही अकाउंट्स में रिकॉर्ड होंगे, costing में ये सब चीजें रिकॉर्ड नहीं। रॉयल्टी किधर आता फिर? डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आता है। कैरेज इनवर्ड मटेरियल में लेना चाहिए, तुम कभी कभी लगा तो डायरेक्ट एक्सपेंस में ले सकते हो। इतना सब कुछ कल अपना हो गया था। Okay, moving to the next part. हाँ, मेथड्स ऑफ costing भी कल अपन ने देखा था। Method of costing and technique, method and technique में क्या फर्क है? टेक्निक सबके लिए, मेथड हर बिजनेस के लिए एक अलग रहेगी, वो होती है मेथड, और सभी बिजनेस को एप्लीकेबल है वो रहेगी टेक्निक। ओके, तो फिर अपन ने एक दो बिजनेस के नाम लूंगा, उसका क्या मेथड आएगा वो बोलो। कंस्ट्रक्शन के लिए कौन सा मेथड? कॉन्ट्रैक्ट costing लेंगे। चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑपरेटिंग costing में आएगा क्योंकि वो सर्विस इंडस्ट्री में है। इंटीरियर डेकोरेटर जॉब costing में, क्योंकि उसका हर एक जॉब दूसरे से अलग होगा। डेंटिंग पेंटिंग कार की, मतलब गार्ड ठोक दिए, हाँ, जॉब costing.
Mobile manufacturing plant batch में, क्योंकि अलग अलग स्पेयर पार्ट बनाएंगे फिर उसको वो ज्वाइन करेंगे, असेंबल करेंगे। फिर कोल माइनिंग यूनिट, प्रोसेस नहीं यूनिट, दिन रात एक ही काम चलता है। ओके, प्रोसेस costing का example chips, Coca Cola, sugar factory, ये सब प्रोसेस costing के अपने एग्जाम्पल्स है। Very good. Okay, तो techniques marginal, budgetary and standard, ये तीन देखे थे। मार्जिनल costing मतलब मेक और बाय डिसीजन है, एडिशनल मैन्युफैक्चर करना है तो क्या प्राइस रखना है, ब्रेक इवन क्या होता है, ये सब चीजें अपन मार्जिनल में सीखेंगे। स्टैंडर्ड में क्या बोला था, कुछ याद आ रहा? स्टैंडर्ड costing क्या अजम्पशन, काय के एरर्स, हाँ, कि अपन ने क्या सोचा था और क्या मिला, इन दोनों के डिफरेंस को क्या बोलेंगे? स्टैंडर्ड costing बोलेंगे। बजट एंड बजटरी कंट्रोल, हाँ, कोई भी इवेंट करना है पहले उसका एक्सपेंडिचर बजट करो, फिर उसके हिसाब से स्पेंड करो, अदरवाइज अनशन पैसा चल जाएगा। इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट कॉस्ट पे भी आए थे। What is implicit cost? Books of account में नहीं रहता, ऐसा कौन सा है इम्प्लिसिट? और जो कैश में पेमेंट होता है वो explicit. Interest on partners loan, interest on partners loan explicit या इम्प्लिसिट? एक्सप्लिसिट। एक्स या आई? कितने लोग को आई लग रहा? इम्प्लिसिट। 1 2 3। कितने लोग को एक्सप्लिसिट लग रहा? It is explicit, क्योंकि लोन किसका भी हो इंटरेस्ट तो पे करना ही पड़ेगा। Interest on partners loan is a expenditure, it's not an appropriation of profit, ठीक है, तो एक्सप्लिसिट है। Okay, salary to proprietor implicit आएगा क्योंकि ये एक्चुअल में खर्चा है नहीं, अपन सिर्फ सोच रहे हैं। ओके, कॉस्ट यूनिट, आज का कंसेप्ट। कॉस्ट यूनिट मतलब क्या है कि पर किस चीज पे costing बोलना, एक आधी चीज का कॉस्ट तो निकाल रहे हैं, ये पूरे बिजनेस का कॉस्ट है। भाई बिजनेस का कॉस्ट जान के मैं क्या करूं? सपोज ये रिमोट मैन्युफैक्चरिंग, तुम कॉस्ट ऑडिटर है, ऑडिट करे और तुम क्या बोल रहे, ये रिमोट मैन्युफैक्चरिंग का कॉस्ट है सपोज 110 करोड़। तुम क्या बोल रहे 110 करोड़ का मुझे क्या समझा, खर्चा कितना भी कर रहे, मुझे क्या चाहिए, हाँ, वेरी गुड। एक रिमोट का खर्चा मुझे बताओ, तो इजी कैलकुलेशन होगा ना, तो फिर मैं इजीली बोल सकता हूँ। जरूरी नहीं कि हर बार तुम एक पर यूनिट ही निकालो। कभी बनानास खरीदे मार्केट में जाके, केले, हाँ, तो किस फॉर्मेट में खरीदते हैं अपन? डजन में खरीदते हैं। तो जब डजन में बेचना है तो कॉस्ट किस में आनी चाहिए? डजन में आनी चाहिए। तो कॉस्ट पर डजन निकाल सकते हैं, पर यूनिट निकाल सकते हैं। ओके, जितने भी लिक्विड रहते हैं, ऑयल वगैरह ये सब चीजें, ये किस में, मिल्क, ऑयल, तो तब खर्चा किस में चाहिए? पर लीटर में चाहिए, ठीक है। शुगर वगैरह किलो में चाहिए, तो ठीक है। तो ये सब हर एक का एक यूनिट होता है, वो तुमको ध्यानपूर्वक देना है। साइकिल खरीद रहे, बाइसिकल, हाँ, पर यूनिट, किलो के हिसाब से नहीं, ठीक है। थोड़ी 10 किलो वाली साइकिल बता, नहीं, वो किलो के हिसाब से नहीं लगाएंगे, यूनिट के हिसाब से लगाएंगे। तो कोई कोई चीज़ें किलो में होती है, कोई कोई चीज़ें यूनिट में होती है, कोई कोई लीटर में होती है, तो हर एक का एक अपना अपना होता है। सो बेसिकली साबुन, तो एक तो तुम एक साबुन कितने में, कार्टन, कार्टन मतलब पूरा बक्सा, कितना बक्सा कितने में। वायर अबली केबल, मीटर, दिवाली के टाइम लाइटिंग के लिए लाए रहेंगे वायर, तो मीटर बेसिस पे चार्ज करते हैं लोग। डेयरी मिल्क, ये डेयरी है और ब्रैकेट में मिल्क है, डेयरी मिल्क नहीं है ये, ठीक है। तो मिल्क लीटर में आएगा, अगर डेयरी मिल्क रहा तो पर यूनिट का रहेगा। हाँ, गुड ट्रांसपोर्ट, टन किलोमीटर, मैंने कल बोला था एक एग्जांपल कि हाँ, एक टन का माल मुंबई भेजना है और एक टन का माल दिल्ली भेजना है, तो दिल्ली को ज्यादा लगेगा क्योंकि डिस्टेंस ज्यादा है। पर वही चीज दिल्ली को 10 टन भेजो तो और ज्यादा लगेगा। तो जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर होता है वो दो चीजों से अफेक्ट होता है, टन, किलोमीटर। तो हर सर्विस इंडस्ट्री दो चीजों से अफेक्ट होती है। BCA का क्या बोला था, कौन सी दो चीजें अफेक्ट करती है BCA के इसको? स्टूडेंट्स, हाँ, सब्जेक्ट्स, कितने सब्जेक्ट कितने बच्चे। पैसेंजर ट्रांसपोर्ट, पैसेंजर किलोमीटर। कभी ट्रेन का टिकट देखिए बुक करते समय, अगर तुम नांदेड़ टू पुणे या नांदेड़ टू मुंबई बुक करेंगे तो सपोज टिकट कॉस्ट है 300। नांदेड़ के बाद स्टेशन आता है suppose Parbhani, Parbhani to Pune book करें तो सेम टिकट लगा था क्या? वो कम करता ज्यादा करता? कम करता। जितना डिस्टेंस कम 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 उतना वो कॉस्ट भी कम करता है, प्राइस भी कम करता है। बेसिकली रेलवे क्या काउंट करता है? किलोमीटर्स काउंट करता है। तो रेलवे का टिकट नंबर ऑफ पैसेंजर के हिसाब से भी चेंज होगा, इवन किलोमीटर के हिसाब से भी चेंज होगा। भले ही वो ट्रेन हैदराबाद टू मुंबई है, तुम नांदेड़ से चढ़ रहे तो हैदराबाद टू मुंबई का टिकट लगाएंगे, नांदेड़ टू मुंबई का? नांदेड़ टू मुंबई का लगाएंगे, because they know कि it is affected by two, passenger and kilometres. Gas और वुड क्यूबिक फीट। तुम्हारे घर में फर्नीचर के टाइम पे अगर टिकवुड लेके आए, टिकवुड मतलब सागवान, बहुत महंगा होता है, तो सागवान अगर लेके आए तो उसका खर्चा किसमें होता है? क्यूबिक फीट में होता है। कितना क्यूबिक फीट का तुम लकड़ी ला रहे। Food grains kilo, quintal, ton. Quintal का पता है किसी को? क्विंटल मतलब 100 kgs is equal to 1 quintal और टन 1000 kgs। Sugar per ton. Hospitals per patient day, कितने पेशेंट कितने दिन। Automobile per vehicle, brickworks per 1000। ईंट जब तुम कंस्ट्रक्शन को मंगाएंगे तो 1000 में काउंट होंगे। बिल्डिंग स्क्वायर फीट, जब भी तुम फ्लैट वगैरह खरीदेंगे तो क्या बोलेंगे वो, कितना स्क्वायर फीट का फ्लैट है। सीमेंट टन, पावर किलोवाट्स, और लगा तो घर के अंदर यूनिट्स। पर वो यूनिट्स क्या करता है अल्टीमेटली, जब तुम घर पे मीटर बोलते हैं, बिल आता है तो यूनिट के हिसाब से आता है, पर एक यूनिट मतलब क्या है, एक पर्टिकुलर 1000 किलोवाट्स या 100 किलोवाट्स का एक यूनिट, मुझे नहीं पता है, एक अंदाजा बोल रहा हूँ। तो एक किलो आवर्स के किलोवाट के हिसाब से वो एक यूनिट रन होता है, ठीक है। तो बेसिकली अल्टीमेटली तुम्हारी पावर किलो वैट आवर्स में ही काउंट होगी। पेपर रिम, रिम क्या होता है ये एक गोल ऐसा, अगर तुम कभी न्यूज़पेपर इंडस्ट्री में गए तो वहां पे पेपर है ना, एक पाइप को ऐसे गोल लपेट में आएगा, इतना बड़ा सा रहेगा, उसको अपन रिम बोलेंगे। इवन टेक्सटाइल के लिए भी रिम होता है। रेडीमेड कपड़े नहीं, सिलाई वाले कपड़े लेते समय कभी दुकान में गए वो पलट के रखा रहता है तो उसको रिम बोलेंगे। रोड कॉन्ट्रैक्टर्स पर माइल और per kilometre, bicycle number, pharmaceutical per 1000 tablets and steel per ton. तो बेसिकली what कौन से किसके क्या यूनिट्स है। तो जाओ फटाफट क्वेश्चन को कंप्लीट करो, इन सब की यूनिट्स लिखो और इधर अभी मैच the following para करेंगे बाद में, पहले यूनिट्स लिखो ये इसके 21 नंबर क्वेश्चन के।
Okay, nursing home, patient days, कितने पेशेंट कितने दिन, good transport ton kilometre, steel ton, coal ton, bicycle unit, bridge construction per unit, क्योंकि ब्रिज है ना, लंबा ब्रिज है तो ज्यादा रहेगा ऐसा जरूरी नहीं है, नीचे कितना जाना है किसको पता है। समुंदर के ऊपर का ब्रिज अलग बनेगा, पहाड़ के ऊपर का ब्रिज अलग बनेगा, हर ब्रिज का costing अलग रहेगा, किलोमीटर वाइज थोड़ी costing होती है। अभी वो बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स, बांद्रा कुर्ला कौन सा तो रोड है, तो वहां पे अगर तुम समुंदर के ऊपर कंस्ट्रक्ट करना है तो समुंदर के ऊपर का ब्रिज और हिमालय के अंदर कंस्ट्रक्शन का ब्रिज और नांदेड़ में बनाने वाला ब्रिज सेम थोड़ी रहेगा, हर जगह costing अलग अलग जाएगी। Interior decorator, यस, पर जॉब या एक्चुअली ये जनरली परसेंटेज में चार्ज करते हैं। किसके परसेंटेज? कितना खर्चा हुआ उसका जनरली ये इंटीरियर डेकोरेटर 10% लेते हैं, ठीक है, तो ये परसेंटेज में काम करते हैं। एडवर्टाइजिंग, यस, अगर वीडियो है तो पर सेकेंड, अगर प्रिंट है तो पर एरिया, अभी वो square feet square inch, newspaper है तो पर स्क्वायर इंच, और होर्डिंग वगैरह तो per square feet. Readymade furniture per unit, sugar factory, हाँ केजी, टन, क्विंटल, जो बोलना है बोलो। मेथड ऑफ costing कौन सी किसको कनेक्ट करनी है देख लो, जोड़िया लावा, जिसका श्योर शॉट है वो लगाओ, फिर बैलेंस सोचो। ओके झालं? Okay, contract, each contract, contract का कॉन्ट्रैक्ट को जोड़ दो, जॉब ईच जॉब, ये प्रॉपर लग सकता है। ओके, प्रोसेस, ये सिंगल, एक मिनट, हाँ, per bed day, per bed day, multiple operating, single process, हाँ एक मिनट, हाँ सिंगल का ईच यूनिट लगेगा, operating per bed per day, process per ton, क्योंकि प्रोसेस costing कुछ ना कुछ तो बनाएगा ना, शुगर जैसा शुगर इंडस्ट्री प्रोसेस में आती है, per ton, multiple per ton per kilometre. इसमें सिर्फ दो चीजें तुम इधर उधर कर सकते हो, मल्टीपल एंड ऑपरेटिंग वाला आंसर इसके साथ उसके साथ रिप्लेस कर सकते हो। Operating per day per bed भी आ सकता है, इवन पर टन पर किलोमीटर भी आ सकता है, ये दोनों इधर उधर हो सकते हैं, बाकी सब करेक्ट है।
झालं? ओके। ओवरहेड अपन कल देखे थे, उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट देखने जा रहे हैं। ओके, ध्यान दो। ओवरहेड तीन टाइप के होते हैं, एक तो फिक्स या फिर वेरिएबल या फिर सेमी वेरिएबल। फिक्स मतलब कुछ भी हो amount same, variable unit change amount change. जैसे कि इस हॉल का रेंट, अभी इस हॉल का रेंट कैसे जाएगा? फिक्स। बच्चे कम, एक भी बच्चा बैठा तो भी उतना रेंट देना है, 10 बच्चे बैठे उतना रेंट देना है, 100 बच्चे बैठे तो भी उतना ही रेंट देना है। तो बेसिक नहीं बैठे तो भी देना चाहिए। तो basically rent is not at all affected by number of units. तो रेंट क्या हो गया? रेंट हो गया फिक्स्ड कॉस्ट, जो चेंज ही नहीं होता। वेरिएबल, यस, नोट्स, जो तुमको नोट्स देने हैं किस हिसाब से चेंज होंगे? स्टूडेंट के हिसाब से। स्टूडेंट ज्यादा, नोट्स के costing ज्यादा। एक ही बच्चा आया तो मैं एक ही प्रिंट निकालूंगा, 10 बच्चा है 10 प्रिंट, 100 बच्चा है 100 प्रिंट, 50 बच्चा है 50 प्रिंट। बेसिकली नोट्स का जो प्रिंटिंग कॉस्ट है वो depending on number of students, ये वेरिएबल है। अभी कुछ कुछ आते हैं सेमी वेरिएबल मतलब इसका कुछ पार्ट फिक्स है, कुछ पार्ट वेरिएबल है। जैसे कि एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी, क्यों? ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी, तुम छुट्टी पे चले गए एक महीना यूके, उत्तराखंड, ठीक है, तो तुम अभी यूके को घूमने गए एक महीना, तो तुम्हारे घर में एक भी बिजली का बल्ब नहीं लगा, तो बिजली का बिल आएगा कि नहीं आएगा? वो मिनिमम कुछ तो चार्ज करते 50-100 रुपए, वो तो आएगा, उतना तो पार्ट फिक्स्ड है। और फिर वेरिएबल, जितना ज्यादा यूज करेंगे उतना। यार पहले तो बोल सकता था मोबाइल के प्लान्स, अभी वो भी नहीं बोल सकता। मोबाइल वाले सब फिक्स कर दिया, अभी महीने का तुम डिसाइड करो, उतना तो पैसा लगेगा, ये हो गया फिक्स। सेमी वेरिएबल अगर मुझे देना है, हाँ, अगर तुमको भूख लगी और होटल गए थाली वाले होटल में, तो थाली वाले होटल में ना दो टाइप की थाली होती है, लिमिटेड, अनलिमिटेड। लिमिटेड थाली दो दो रोटी सब्जी लिमिटेड, चावल लिमिटेड, बाकी सब लिमिटेड। अभी तुम है भुक्कड़, वो लिमिटेड वाला खत्म हो गया, फिर भी भूख लग गई, फिर तुमको और एडिशनल मंगाना पड़ेगा। जो एडिशनल मंगाना है उसको तो कॉस्ट देना ही पड़ेगा। तो उस कॉस्ट को क्या बोलेंगे? थाली का सपोज 50 रुपए फिक्स है, तो 50 रुपए थाली के प्लस दो रोटी एक्स्ट्रा मंगाए, तो वो हो गया वेरिएबल। तो जो फूड कॉस्ट है अपन उसको सेमी वेरिएबल बोल सकते हैं, कुछ पार्ट फिक्स कुछ पार्ट वेरिएबल। और कुछ एक एग्जांपल सेमी वेरिएबल, कुछ पार्ट फिक्स है कुछ पार्ट वेरिएबल। टेलीफोन चार्जेस, वही मोबाइल का कि पर्टिकुलर प्लान में एक फिक्स रहता है, वो लिमिट में डेटा यूसेज चेंज हो गया या कॉल चेंज हो गया, एसएमएस चेंज हो गए, तो बिलिंग एक्स्ट्रा लगेगी, तो सेमी वेरिएबल। तो इसका मुझे टेंशन नहीं है, इसका मुझे टेंशन नहीं है, टेंशन इस चीज का है। अभी इसका क्या प्रॉब्लम है सेमी वेरिएबल का, कि सेमी वेरिएबल में किधर फिट करूं, फिक्स में या वेरिएबल में, दिक्कत देता है। तो ऐसा नहीं, तो सर सेमी वेरिएबल के टुकड़े करो, सेमी को अलग वेरिएबल को अलग। तो वेरिएबल को पार्ट वेरिएबल, सेमी मतलब फिक्स्ड। तो सेमी वेरिएबल खर्चों में से मुझे वेरिएबल पार्ट अलग करना है एंड फिक्स पार्ट अलग करना है। कैसे निकालना ये चीज, एग्जाम्पल से फॉर एग्जाम्पल 10,000 यूनिट्स, उसके केस में कॉस्ट है सपोज 25,000, 15,000 यूनिट उसके केस में कॉस्ट है सपोज 35,000। ठीक है, तो ये 50% से बढ़ा, कॉस्ट भी 50% से बढ़नी चाहिए, बढ़ी तो नहीं। फिर इसमें से कुछ पार्ट फिक्स है कुछ पार्ट वेरिएबल है, तो कैसे निकालना, तो फॉर्मूला है variable cost per unit is equal to variable cost per unit is equal to okay change in cost by change in units या आउटपुट, जो भी। चेंज इन कॉस्ट कितना है, 25 का 35 हुआ, मतलब कितने से चेंज हुआ, 10,000 से। चेंज इन आउटपुट 5,000 से, तो पर यूनिट कितना कॉस्ट आया, ₹2 पर यूनिट। तो ₹2 पर यूनिट ये कॉस्ट है, ये क्या है, वेरिएबल कॉस्ट है, पर मुझे फिक्स कॉस्ट ढूंढना है। तो ये है मेरा केस 1, ये है केस 2। कोई भी एक केस लगते हो तुमको जो मन में आया, कौन सा केस लेना बोलो, 1, ठीक है, केस 2, ठीक है, कोई भी एक केस ले लो, उसका टोटल कॉस्ट।
टोटल कॉस्ट कितना दिया? 35,000। उसमें से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करो। वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का कितना था? 2। दूसरे केस में कितने हैं यूनिट्स? 15। 15 इंटू 2 30,000। अगर पूरे कॉस्ट में से वेरिएबल कॉस्ट निकाल दिया तो बचेगा क्या? फिक्स्ड कॉस्ट कितना? 5,000। सर आपको पता था पहले से, इसलिए केस 2 लिए। केस 1 लेते तो, केस 1 लेते तो भी सेम आता था। देखो टोटल कॉस्ट कितना है, टोटल कॉस्ट केस 1 में 25,000 लेस वेरिएबल कॉस्ट, एक यूनिट का 2, तो कितने यूनिट है इसमें? 10,000 इंटू 2 20,000, तो फिक्स्ड कॉस्ट 5,000। पहले भी वही आंसर आया था क्या? फिक्स कॉस्ट रिमेन फिक्स, तो 5,000। केस 1 या 2 तुमको जो मन में आए वो ले सकते, पर फिक्स कॉस्ट वैसे ही आएगा। तो सेमी वेरिएबल कॉस्ट में से वेरिएबल एंड फिक्स को अलग अलग कर सकते हो। तो इस कॉस्ट के अंदर 25,000 में 5,000 फिक्स है और 20,000 वेरिएबल है। 35 में 5,000 फिक्स है, 30,000 वेरिएबल है। और इस वेरिएबल को एक्चुअली ऐसा टोटल नहीं लिखना, ये फॉर्मेट में लिखना, कितने पर यूनिट। झिपा कैसे निकालना समझा? जाओ स्टार्टिंग के पेज पे फॉर्मूला लिखो। मैंने बोला था स्टार्टिंग का जैसे चैप्टर का नाम डाले तो पहले उसमें आईएमपी पॉइंट्स लिखने हैं। तो स्टार्टिंग के पेज पे फॉर्मूला लिखो, variable cost per unit is equal to variable cost per unit is equal to variable cost per unit is equal to change in cost by change in units, change in cost by change in units. ये आउटपुट लिख सकते हो। उसके जैसा ही और एक फॉर्मूला लिखो, variable cost in percentage, variable cost in percentage is equal to variable cost in percentage is equal to change in cost divided by change in cost divided by change in sale, change in sales into 100 into 100। तो यहां पे जैसे पर यूनिट कॉस्ट आया और वो वाला फॉर्मूला लगाते तो क्या आता था? परसेंटेज में आता था। ठीक है, तो let's check है। तो क्वेश्चन नंबर 22 का 1 एंड 2 करो, 1 2 1 2।
1 2 ट्राई करो, 1 2 झालं का? Okay, let's check. First case में चेंज इन कॉस्ट 25,000 की कॉस्ट कितनी हो गई? 45, तो कितना फर्क आया? 20,000। चेंज इन यूनिट 10,000 के 20,000 मतलब 10,000, तो कितना आया? ₹2 पर यूनिट। ठीक है, तो ₹2 पर यूनिट आ गया। फिर उसके अंदर केस 1 लेंगे। केस 1 में कितने कॉस्ट है? 25। वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का 2 रुपए, टोटल यूनिट कितने? 10, तो 20। फिक्स कॉस्ट कितना आया? 5। आया क्या सबके केस में ये? Okay. 2 change in cost 48 125 64 375 में कितना फर्क है? 16250। एंड आउटपुट में कितना फर्क है? 5000। तो पर यूनिट कितना आया? ₹3.25 per unit. माँ बाप दो, सिर्फ 3.25 मत लिखो, पर यूनिट लिखो ऐसा।
Okay, per unit total cost कितनी है फर्स्ट केस में? 48,125, 48। वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का 3.25, तो 12,500 इंटू 3.25 40,625। तो फिक्स कॉस्ट आती 7,500। आई क्या? कितने लोग को जमा दोनों भी? ओके चलो क्वेश्चन नंबर 3 ट्राई करो, नहीं तो मैं बता ही दूंगा, पर let's see तुम में आता है क्या, पहले वो चेक करें। क्वेश्चन नंबर 3 एंड 4, पहले 3 करो, 3 3 3 होते ही बोलो। जमता का बघू अपन, जमता का। Okay check it. तो सबसे पहले उस डेटा को अपने डेटा में कन्वर्ट करो। आउटपुट कितना दिया था? 6,000, 13,000, और प्रॉफिट दिया था 25,000 एंड 60,000। तो मुझे सेलिंग प्राइस भी दिया था क्वेश्चन में। अगर मैं आउटपुट को सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई करूं तो क्या मिलेगा? Output into selling price, sales, sales मिल जाएगा। तो 6,000 इंटू 10 60 एंड 13,000 इंटू 10 1,30,000। तो ये अमाउंट मिल गया। अभी मुझे कॉस्ट निकालना है, बचपन से सीखते हैं ना, sales minus profit is equal to cost. तो सेल्स में से प्रॉफिट माइनस करो, 26 माइनस 25 35, 1,30,000 माइनस 60 70। तो अभी तुमको जो चाहिए ना ये मिला, कॉस्ट इधर आउटपुट इधर। तुम change in cost by change in output से भी कर सकते हो, या चाहिए तो change in cost by change in sales से भी कर सकते हो, तुम्हारी इच्छा।
ये कितने लोगों को समझा कि कॉस्ट निकालते आता है? कितने लोगों ने कॉस्ट निकाला? गुड। बाकी लोग समझो कि जब सेल्स एंड प्रॉफिट दिया है तो तुम उसको कॉस्ट निकालते आना चाहिए। ओके, तो चेंज इन कॉस्ट कितना है? 35, 35 का 70 और 35। चेंज इन सेल्स 60 का 1,30,000, तो कितना हुआ? 70,000, तो 50% बेसिकली। तो 50% वेरिएबल कॉस्ट है। यहाँ पे ओफू लिखो, बहुत लोग गलतियां करते हैं, बहुत लोग, मतलब अगर तुम अभी नहीं करे तो बच गए, पर फ्यूचर में यही आया तो तुम गलती करने के बहुत ज्यादा चांसेस है। तो मैं जब भी एक्सीडेंटल एरिया बोलता हूं क्लास में तो ध्यान में रखना, ऐसा कुछ तो ड्रॉ करना। अभी जैसा मैंने यहाँ पे बोला एक्सीडेंटल एरिया, तो ए स्क्वायर ऐसा गोल कर देना। इसका मतलब क्या है? आगे जाके यहाँ पे गलती होने के चांसेस से खतरा है। तो नेक्स्ट टाइम जब तुम तुम्हारी नोटबुक पढ़ेंगे और ए स्क्वायर ऐसे कहां पे दिखा तो तुम वहां पे चीज ध्यानपूर्वक करना। अब हर टाइम मैं बोलूं जरूरी नहीं है, तुमको लगा कि मेरे यहाँ पे गलती होती है तो तुमने नोट्स में क्या करना चाहिए, वहां पे ए स्क्वायर निकाल देना चाहिए। तो नेक्स्ट टाइम से तुमको पता है कि मैं यहाँ पे गलती करता हूं, तो रिवीजन करते समय तुमको हेल्प करेगा वो। ठीक है, एक्सीडेंटल एरिया। तो क्या एक्सीडेंटल एरिया है? 50% के नीचे ओफू लिखो। अभी ओफू क्या होता है बहुत लोगों को वो भी नहीं पता है। ओनली फॉर अंडरस्टैंडिंग, ये तुम्हारे मेरे अंडरस्टैंडिंग के लिए बात चल रही है, एग्जाम में नहीं लिखना है अगौ कामा, ये तुम्हारे सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बता रहा हूं। ठीक है, OFU, OFU, only for understanding, OFU. हाँ, ओफू क्या लिखते हैं? Variable cost 50% means, variable cost 50% means, variable cost 50% means if sale is rupees 100, if sale is rupees 100, variable cost is 50, variable cost is rupees 50। Okay, लिख लिए। अभी कोई भी एक केस वन ले लो, केस टोटल कॉस्ट कितना है? 35।
35। वेरिएबल कॉस्ट 50%। तुम क्या गलती करते हो पता है? 50% 35,000 का ले लेते हो, 35 का 50% नहीं लेना, सेल का 50% लेना, 60,000 का 50% 30,000, फिक्स कॉस्ट आती है 5,000। कोई गलत किया? 35 का 50% लिया है कोई? नहीं लिया, बहुत अच्छी बात, अदरवाइज ये 35 का ले लेते। ये समझ में आया क्या? ये 30,000 कैसे आया? 60,000 का 50% करके आया। क्वेश्चन नंबर 4 सेम है, सॉल्व करो और बोलो फिक्स कॉस्ट कितना। क्वेश्चन नंबर 4 सेम है, सॉल्व करो और बोलो।
ओके झालं? Okay, let check. तो सेलिंग प्राइस कितना दिया था? 12। तो 4500 इंटू 12 54 एंड 73,500 आएगा। तो सेल्स में से प्रॉफिट हटा दो, कॉस्ट मिल जाएगा। तो चेंज इन कॉस्ट कितना है? 62.5%। तो वेरिएबल कॉस्ट आया 62.5% आया क्या? तो टोटल कॉस्ट केस 1 के अंदर कितना दिया है? 42050। 62.5% किसको अप्लाई करेंगे? सेल्स 54,000 को अप्लाई करेंगे। तो 54,000 इंटू 62.5 ये आएगा 33,750। तो फिक्स कॉस्ट आएगा 8,300। आ भी गयो। 5 6 हो गया। कितने लोग का 5 6 भी हो गया। 5 एंड 6 ट्राई करो, सेम। सेल्स एंड प्रॉफिट दिया है अभी 5 एंड 6 के अंदर। 5 एंड 6 के अंदर सेल्स एंड प्रॉफिट दिया है। अभी देखो 5 के अंदर सेल्स एंड प्रॉफिट दिया, प्रॉफिट एंड सेल्स दिया, तो कॉस्ट कैसे निकालते? Sales minus profit. But ये लॉस है तो लॉस को क्या करना पड़ता है? ऐड। तो 36 प्लस 8 44,000 हो जाता है। और सेलिंग प्राइस दी वाली है 12, तो सेल्स को 12 से डिवाइड करो तो ये यूनिट्स आ जाते हैं। तो मैं तुमको ये क्वेश्चन कन्वर्ट करके दिया है तुम्हारे फॉर्मेट में, बाकी तुम करो।
Okay, change in cost fifth case में 44 का 68, 24,000। Change in sales 36,000। Percentage कितना आया? 66.666%। टोटल कॉस्ट फर्स्ट केस में कितना था? 44। उसमें वेरिएबल कॉस्ट 66% किसका लेंगे? सेल्स का। 36 का 66%, 24,000। तो फिक्स कॉस्ट आएगा 20,000। तो फिफ्थ का आंसर 20,000 आया क्या? कितने लोग को जमा 20,000? ओके, गलत गया। ओके, 44,000 का 66 कितने लोगों ने लिया? 44,000 का 66%। सिक्स के केस में सेल्स दिया था 22,500, 1,12,500, 22,500, 1,12,500। कॉस्ट पता नहीं, प्रॉफिट दिया है 0 and 60, 0 and 60। Selling price दी थी 15, तो सेल्स को 15 से डिवाइड करो, 22,500 को 15 से डिवाइड करो, कितना आता है? 1500। और 1,12,500 को 15 से डिवाइड करो, 7,500। कॉस्ट कैसे मिलता है? Sales minus profit, cost, sales minus profit, cost. तो 22,500, 52,500, ये कॉस्ट मिल गए। तो variable cost in percentage, variable cost in percentage, change in cost, change in cost कितना कॉस्ट चेंज हो रहा है देखो, 22,500 से 52,500, 30,000। चेंज इन सेल्स 22,500 से 1,12,500, 90,000। तो ये कितना परसेंट चेंज आया? 33.33%। तो टोटल कॉस्ट कितना है? 22,500। वेरिएबल कॉस्ट 22,500 का 33%, 7,500। तो फिक्स कॉस्ट आता है 15,000। आया? लिख लिए। अभी कुछ क्वेश्चन दूंगा वो सबको आने चाहिए। क्या कर रहा बाबू? ओके, Unit 6,000 10,000, profit 30,000 54,000 and selling price is 15। Selling price is 15, selling price कितना रहा जवाब बोलो? 6,000, 6,000, 6 कितना? कोई कर रहा है अभी भी? झालं। ओके, सेलिंग प्राइस 15, तो सेल्स 6,000 इंटू 15 90,000 आएगा।
यानी 1 लाख इंटू 15 1.5 लाख। तो सेल्स एंड प्रॉफिट पता है तो कॉस्ट आएगा 60 एंड 96। तो change in cost 60 96 minus 60 36,000, change in sales 60,000, तो परसेंटेज कितने आ रहे 60%। तो 60 टोटल कॉस्ट फर्स्ट केस में कितनी है 60,000, वेरिएबल कॉस्ट 60% किसका लेंगे सेल्स का, that is 90,000 का 60% 54, तो फिक्स कॉस्ट आएगा 6, फिक्स कॉस्ट आ गया 6, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रॉफिट पता है मुझे 5,000 20,000, सेल्स पता है 25,000 75,000, selling price 10, selling price 10, 2500 आ रहा है, सेलिंग प्राइस 10, तो सेल्स 25,000 है तो यूनिट संख्या 2.5, ये 75,000 का 7.5, तो कॉस्ट हो जाएगी तुम्हारे 20 एंड 55,000। ओके, तो change in cost 35,000 by change in sales 50,000, तो परसेंटेज आएंगे 70, तो टोटल कॉस्ट है 20,000, 70 लेंगे 25,000 का, तो 2,500 रुपये आना चाहिए। आ गयो सबका? ओके, लास्ट क्वेश्चन करो, और सेलिंग प्राइस देनी पड़ेगी ना, ओ ठीक है, सेल्स भी दे देंगे, चलो लियो, सेल्स यूनिट प्रॉफिट सब दे दिया।
आ रहा है क्या? एक मिनट, 51 51 सबका। क्या हौलेपंती कर रहे रे बाबा, गलत है, निकालो जल्दी, चलो चांस दे रहा हूं एक। 50,600। चलो let's check, एक तो मैं गलत कर रहा या तुम गलत कर रहे। सेल्स में से प्रॉफिट गया 43,000 का कॉस्ट 90,000, तो चेंज इन कॉस्ट 90 माइनस 43 और सेल्स में चेंज आओ आओ आओ, हाँ प्रॉफिट तो आना चाहिए था कुछ ना कुछ। हाँ चेंज इन सेल्स 30,000 है, 156। <laughs> और तुम निकाल रहे महान आत्मा हो, तो माइनस फिक्स कॉस्ट निकाले तुम। अरे वाह बादशाह, भाई रे भाई, सामने वाले का नुकसान हमारा प्रॉफिट सर। आंसर इस नहीं आता ना तो मेरा क्वेश्चन गलत हो गया। बी क्यों नहीं, रुको अपन इसको चेंज करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन रॉन्ग क्वेश्चन, निगेटिव नहीं रहती फिक्स कॉस्ट, कुछ भी निकाल रहे तुम लोग, ठीक है चलेगा, आज के लिए इतना ही।